और वहीं PCC Cheif Deepak Baij ने Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh से खास बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि इस बार कांग्रेस ज्यादा लोकसभा सीटें जीतेगी। बीजेपी में भारी अंतरकलह है, बड़े नेताओं को बलि का बकरा बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कल कांग्रेस के बाकी पांच प्रत्याशियों की सूची आ जाएगी।
लोकसभा चुनाव की बिसात बिछ चुकी है और कांग्रेस पार्टी ने छत्तीसगढ़ में छह नामों का ऐलान कर दिया है, पांच और बाकी है। हमारे साथ में PCC Cheif Deepak Baij हैं, उनसे बातचीत करते हैं। दीपक जी, पा, पांच नाम और बचे हैं। बीजेपी ने एक साथ ग्यारह के ग्यारह दिए, लेकिन आप लोगों को थोड़ा विचार करना पड़ रहा है, किस लिए?
देखिए क्या है, हम देश का चुनाव में जा रहे हैं और लोकतंत्र को बचाना है, देश की अर्थव्यवस्था को बचाना है, देश को बचाना है, इसलिए कहीं कोई संशय नहीं। हमारा जो पांच नाम बाकी है उन पांच नामों में भी नाम क्लियर और स्पष्ट है। बस कल संभवतः ग्यारह तारीख को सीईसी का कल मीटिंग होगा, सीईसी की मीटिंग होगा, तो उन नामों में भी क्लियर मुहर लग जाएगा।
अच्छा, विधानसभा चुनाव में अगर हम 2004 के बाद से अभी तक देखें तो कुछ सीटें ऐसी हैं, चाहे वो जांजगीर देख लीजिए, कोरबा या बस्तर की भी, तो विधानसभा चुनाव में हाल ही में कई जगहों पे आपने सीटें गंवाई हैं। बावजूद इसके आपको क्यों लगता है कि लोकसभा में हम गेन कर जाएंगे? बस्तर की ही बात कर लें अगर।
दोनों, दोनों मुद्दे अलग अलग हैं। विधानसभा चुनाव प्रदेश के मुद्दों पे भी लड़ा जाता है और लोकसभा चुनाव देश के मुद्दों पे लड़ा जाता है। लेकिन इस समय कांग्रेस पार्टी, हम प्रदेश की इस तीन महीने की सरकार की नाकामियों को लेकर चुनाव लड़ेंगे और देश की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की दस साल की नाकामियों को लेकर चुनाव लड़ेंगे। जो उन्होंने वादा किया दो हज़ार चौदह और उन्नीस में जनता के बीच में कि हम महंगाई कम करेंगे, बेरोजगारी कम करेंगे, काला धन वापस लेंगे, हम पेट्रोल का रेट पच्चीस रुपये पैंतीस रुपए करेंगे, इन मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच में जाएंगे। तो हमारा विजन क्लियर है और हमारा हर प्रत्याशी, हम ये डबल इंजन सरकार की नाकामी को लेकर हम जनता के बीच में जाएंगे और निश्चित रूप से मजबूती के साथ।
अच्छा, क्योंकि इसमें बीजेपी कहती है कांग्रेस में सब कुछ होता है, ये भी होता है कि एक दूसरे को हरवाने के लिए भी काम किया जाता है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में सबसे ज्यादा है। बृजमोहन अग्रवाल जी को बलि का बकरा बना दिए, सरोज पांडे को बलि का बकरा बना दीजिए, जो बेचारे जाना ही नहीं चाह रहे हैं दिल्ली में, यहाँ मंत्री है दिल्ली जाना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जबरन का दिल्ली भेज रहे हैं उनको। तो भारतीय जनता पार्टी में सबसे ज्यादा अंदरूनी कलह है इस वक्त।
संबोधित कर रहा है सीएम मोहन।
दो हज़ार उन्नीस की तुलना में हम छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा सीटें जीत कर आए।
शुक्रिया। तो दीपक बैज PCC Cheif हमारे साथ में, जिनका दावा है कि इस बार पार्टी बड़ी रणनीति के साथ में लोकसभा चुनाव के मैदान में उतर रही है, क्योंकि अब तक दो से ऊपर सीटें नहीं हो पाई, लेकिन इस बार गेन करने की पूरी कोशिश में कांग्रेस रहेगी। कैमरामैन सुनील के साथ तृप्ति सोनी, जी मीडिया, रायपुर।